हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस Sainik Samachar चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी केंद्रीय कर्मचारी, pensioners और जवानों के लिए जो है Supreme Court ने जो है एक ऐतिहासिक फैसला निकाला है। दोस्तों, अब जो भी आपको एक्सेस पेमेंट मिलती है उसके ऊपर Supreme Court ने एक बड़ा आदेश निकाला है। किसी की भी गलती से अगर एक्सेस पेमेंट आती है तो वो पेमेंट आपकी हो जाएगी, जिसके ऊपर कुछ कंडीशंस हैं। उसके बारे में Supreme Court का latest order है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, एक्सेस पेमेंट की अब रिकवरी नहीं की जा सकती किसी भी कारणवश। अगर पाँच साल का टाइम निकल चुका है और आपके अकाउंट में गलती से गवर्नमेंट की तरफ से सैलरी के या कोई अलाउंस के या किसी और माध्यम के पैसे आए हैं, तो वो अब गवर्नमेंट जो है पाँच साल के भीतर भीतर कर सकती है, पाँच साल के अंदर अंदर कर सकती है। अगर पाँच साल से ज़्यादा टाइम हो जाए तो उसकी रिकवरी नहीं हो सकती। इसके अलावा दोस्तों, pensioners से भी अगर वो एक साल का टाइम रह गया उनके पेंशन में जाने का, तो भी ये रिकवरी नहीं की जा सकती। इसके अलावा दोस्तों और भी बहुत सारी कंडीशंस हैं, चार पांच कंडीशंस हैं जहाँ पे अगर पेंशन की रिकवरी करने की या एक्सेस पेमेंट की रिकवरी नहीं की जा सकती। इवन जो है अभी ECHS में भी अगर फिक्स मेडिकल अलाउंस दे दिया गया था, उनके लिए भी जो है जितने भी एक्सेस पेमेंट की गई थी उसकी जो रिकवरी के जितने भी सर्कुलर थे वो विड्रॉ कर लिए गए। तो दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट, जिसमें कि कई बार लोग अपने पैसे यूज़ कर लेते हैं, तो उसकी वजह से आप इसको नहीं कर सकते। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.